नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और मैं हूं आपके साथ साहिब अली। दिल्ली के निजामुद्दीन में मरकज में शामिल लोगों को लेकर के बिहार सरकार की माथे पर जो शिकन है वो बढ़ती जा रही है। मुख्य सचिव हैं दीपक कुमार, उन्होंने कहा है कि 162 लोगों की लिस्ट हमारे पास है, जिसमें कि 52 यानी कि 52 इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं। कुछ लोग बिहार में हैं और कुछ लोग बिहार से बाहर जा चुके हैं, सभी को ट्रेस किया जा रहा है। तो मरकज मामले में 51 लोगों की शिनाख्त को लेकर के सरकार टेंशन में है। सुनिए कि दीपक कुमार का क्या कुछ कहना है जब मीडिया ने उनसे सवाल किया तो।
थे, क्या आप लोगों ने आइडेंटिफाई किया है सर?
देखिए, उसमें करीब 162 लोगों का आया हुआ है लिस्ट और तहकीकात हम लोग सबकी करा रहे हैं। आज शाम तक हम लोग अधिकांश को ट्रेस कर लेंगे, क्योंकि उसमें क्या है, ये कुछ लोग उसमें से अभी भी शायद दिल्ली में भी क्वारंटाइन में हैं और कुछ लोग बिहार से आके कहीं निकल भी गए हैं।
हाँ नहीं भाई,
हमको लगता है शाम तक ट्रैक कर लेंगे और 100% जो भी ट्रैक होगा सभी की टेस्टिंग होगी आज।
वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हुई ना?
सर, पुलिस को भी इस पूरे मामले में लगाया
वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हुई
अभी अभी
जा रहा है, एटीएस को भी
है
नहीं, अभी मीटिंग हुई है,
क्या शामिल किया जा रहा है?
पुलिस भी है, एटीएस भी, सभी लोग
अभी वीडियो में जा रहे हैं।
किसके?
लगे हुए हैं, पूरी टीम लगी हुई है।
सीएम के साथ।
सर, इसमें क्या आइडेंटिफाई हुआ है कि जो वहाँ पर गैदरिंग हुई थी उसमें कितने लोग थे जो लोग बिहार से कनेक्टेड थे? 86 लोगों के नाम लिस्ट, तो उनके आइडेंटिफिकेशन उनमें से कुछ का हुआ है सर?
86 लोगों का नाम है। नहीं, वही तो कह रहे हैं कि उन 86 के लिस्ट को आइडेंटिफाई किया जा रहा है कि बिहार में भी हैं कि नहीं है। कुछ तो आइडेंटिफाई हो गए हैं, उसमें से कुछ अभी भी शायद दिल्ली में क्वारंटाइन में है, कुछ लोग बिहार आके फिर चले भी गए।
162 लोगों की कौन सी लिस्ट आप?
टोटल 162 उसमें है कि बाकी 57 लोग जो है इंटरनेशनल है, बाहर के वीज़ा वाले।
सर, कल भी सीएम के साथ बैठक हुई, आज भी बैठक होनी है, क्या इंपॉर्टेंट कुछ नया चीज बात सामने आ रही है?
देखिए, आज जो हम लोग बैठक कर रहे हैं यह सारे पंचायतों, सारे नगर के अध्यक्षों के साथ फिर से आज वीसी हो रही है। डीएमएसपी भी रहेंगे, सीएम साहब एड्रेस करेंगे उसको। बेसिकली हम लोग इस चीज़ को इन्फोर्स करना चाहते हैं कि जो बाहर से लोग आए हैं, जो दूसरे राज्यों से आए हैं, उनको क्वारंटाइन में रखा जाए। ये सबसे इम्पोर्टेंट टास्क है लॉकडाउन का। अगर ये नहीं करेंगे तो ये लॉकडाउन का पर्पज़ सॉल्व नहीं होता है। और अभी आपको हम बता भी देते हैं कि कल जैसे आपके 6 पॉजिटिव केस आए हैं, जैसे ये सारे पॉजिटिव केसेस एक्टिव स्क्रीनिंग से आए हैं, ये किसी राज्य में नहीं हो रहा है। बिहार पहला राज्य है जहाँ पर एक्टिव स्क्रीनिंग हो रहा है। इसका मतलब है कि जितने इंटरनेशनल ट्रैवलर हैं हम लोग डेट वाइज स्क्रीनिंग कर रहे हैं। तो जैसे इसको थोड़ा और मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि सबसे लास्ट ट्रैवलर जो इंटरनेशनल आए हैं यहाँ 23 मार्च को आए हैं, फिर 22 को आए हैं, 15 मार्च तक जो लोग आए हैं उनका करीब 15 दिन क्रॉस, उसके पहले के लोगों का 15 दिन क्रॉस कर जाता है। तो मान सकते हैं कि वो लोग अब प्रोबेबल रिस्क वाले कैटेगरी में नहीं है। तो 15 मार्च से लेकर 23 मार्च तक के सभी इंटरनेशनल ट्रैवलर जो हैं उसकी 100% स्क्रीनिंग हम लोग करा रहे हैं। और अभी जो भी कल जो 6 पॉजिटिव केस आए हैं, कोई सिम्टम वाले लोग नहीं हैं। अगर हम नहीं कराते तो शायद इनका 2 दिन बाद पता लगता, तब तक कितने लोगों को इन्फेक्ट कर देते। ज़रूरत नहीं है हम लोगों को, मगर अभी भी उनको फ़ोन करके उनकी हालत ली जा रही है। तो अगर हम लोग जो स्क्रीनिंग का मेथड अडॉप्ट किए हैं तो इससे हम लोग होपफुली संक्रमण को रोकने में सफल होंगे।
सर, बहुत सारे फॉरेन नेशनल्स मस्जिद में छुपे हुए हैं, अक्रॉस the state सब जगह देखने को मिल रहा
सर एक
वो सब क्या आता क्या नहीं, आज तो पूरे में माहौल सभी को एक एक आदमी को ट्रेस करने की कोशिश किया जा रहा है।
है, क्या उन लोगों को भी आप लोग आइडेंटिफाई?
एक सवाल ये हो रहा है, जो राहत कैंप सर जो लगाए गए थे जो बड़े पैमाने पर, वहाँ पर लोग नहीं ठहरे, सभी लोग गांव चले गए, तो क्या अब वहाँ पर किस तरह से इन लोगों को?
क्या मधुबनी में कोई ऐसी घटना हुई है?
देखिए, अभी है कि जो लास्ट जो अभी बाहर से माइग्रेंट वर्कर हमारे प्रवासी लोग आए हैं, उनको उनके बारे में यह डायरेक्शन था और आज उसी के लिए वीसी भी है कि ये लोग हाई रिस्क लोग हैं, क्योंकि लास्ट में आए हैं। जो लोग पहले आ गए 15 दिन पहले शायद उतने रिस्क में नहीं थे, तो अब दिल्ली से आ रहे हैं। तो हम लोगों ने इनको कहा है कि इनको हम लोग स्कूल में, जो गांव के बाहर स्कूल में रखेंगे, उनको होम उनका क्वारंटाइन बनाएंगे, वहाँ खाने पीने की व्यवस्था सरकार करेगी और वहीं रहेंगे। यही रिक्वेस्ट किया गया है और हमको लगता है कि अधिकांश जगहों पर लोग इसका अनुपालन कर रहे हैं। हम लोग कोशिश कर रहे हैं अनुपालन कराने का, ये उनके हक में है, लोग जानते भी हैं और गाँव वाले भी चाहते हैं कि ये लोग स्कूल में रहें, गाँव के अंदर भी नहीं आए। बहुत जगह में
सर, क्या मधुबनी के झंझारपुर में घटना हुई है, मस्जिद में पुलिस वाले गए थे, उनके ऊपर पथरा।
चलिए पुलिस उनको तहकीकात कर रही है।
सर, 86 में कितने लोग आइडेंटिफाई किया गया मरकज में?
नहीं, अभी शाम तक बता पाएंगे लोग। ठीक है।
Sir thank you sir.
तो आपने सुन लिया, कहा जा रहा है कि खतरा बहुत बड़ा है, उनकी शिनाख्त ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो दूसरों के संपर्क में आते हैं और अगर वो कोरोना पॉजिटिव होते हैं तो मामला और भी ज़्यादा बढ़ेगा। आपको बता दें कि मुख्य सचिव दीपक कुमार और बिहार डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे के बीच में इसको लेकर के मीटिंग भी हुई है, जिसके बाद ये भी कहा गया है कि एटीएस की जो टीम है वो तलाश करेगी उन सभी संदिग्धों की। देखने वाली बात हुई कि आगे क्या कुछ होता है। फिलहाल वो सभी लोग खतरे में हैं जो कोरोना पॉजिटिव केसेस के संपर्क में आ रहे हैं। आप लाइव सिटी के साथ बने रहिए, आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए आप livecities.in पर जाएं। धन्यवाद।